जय हिंद साथियों, बाल MASTER DEEPAK चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। साथियों, आज हम एक नई शुरुआत करने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से, और हम शुरुआत करने वाले हैं इतिहास की, जिसमें हम बेसिक हिस्ट्री की बात करेंगे, जो कि हमारे छः सात आठ जो यूपी टेट में आता है, छः सात आठ के जूनियर टेट में हिस्ट्री वहाँ आपके काम आएगा। और जो भी यूपी सुपरटेट में हिस्ट्री है वो क्वेश्चन आपके इस पीडीएफ के माध्यम से, इन वीडियो के माध्यम से कवर होंगे। पीडीएफ टोटल कम से कम सौ पेज की है और इसको मैं कवर करूंगा, आप मानिए कम से कम दस वीडियो में, है ना। तो आप बने रहिए, शुरुआत करने वाले हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको वीडियो मिलते रहें और आप उसका लाभ उठाएं। आइए शुरुआत करते हैं। साथियों, इतिहास जानने के स्रोत, आपको पता है कि यदि हमें कोई इतिहास जानना है तो उसके कोई सोर्स होते हैं, और जहाँ तक इनकी बात की जाए तो इनको हम तीन भागों में बांटा गया है। एक तो पूर्व ऐतिहासिक काल, आदि ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल, है ना। आपको यह तो पता ही है कि इतिहास में हम अतीत की घटनाओं का अध्ययन करते हैं, है ना। किसकी? अतीत की घटनाओं का, जो बीत चुकी हैं, है ना। तो उनको जानकारी के लिए, उनकी जानकारी के लिए इनके सोर्सों को, इनके स्रोतों को तीन भागों में बांटा गया है: पूर्व ऐतिहासिक काल, आदि ऐतिहासिक काल, ऐतिहासिक काल। अब हमें यह समझना है कि क्यों बांटा गया है और किस आधार पर बांटा गया है। तो साथियों, पूर्व ऐतिहासिक काल उसे कहते हैं जिस काल की लिखित सामग्री प्राप्त ना हो, यानी कोई भी जानकारी ऐसी प्राप्त नहीं हुई, नहीं हुई है जो लिखित रूप में हो, है ना। तो इसको कहते हैं क्या? पूर्व ऐतिहासिक काल, क्योंकि यहाँ लिखित सामग्री प्राप्त नहीं हुई। दूसरा आदि ऐतिहासिक काल, इसमें क्या होता है साथियों कि लिखित साक्ष्य तो प्राप्त होते हैं लेकिन उसको पढ़ नहीं सकते, है ना। यानी कोई लेख तो मिलते हैं लेकिन अभी वर्तमान में मानव या हम लोग उसको समझ नहीं पाए हैं कि उसमें लिखा क्या हुआ है, है ना। तो इसलिए इसको क्या कहते हैं? आदि ऐतिहासिक काल, क्योंकि इसमें लिखित साक्ष्य तो प्राप्त है लेकिन उसको पढ़ नहीं सके, है ना। और तीसरा ऐतिहासिक काल जो कि चल रहा है, यानी पढ़ने योग्य लिखित सामग्री प्राप्त होती है, इसमें लिखा भी है और इसको हम पढ़ भी सकते हैं, इसलिए उसको कहते हैं ऐतिहासिक काल। तो प्रश्न यहाँ से आपसे आ जाए कि इतिहास को स्रोत के आधार पर कितने काल में बांटा गया है, तो तीन काल में, पूर्व ऐतिहासिक काल, आदि ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल, है ना। पूर्व ऐतिहासिक में लिखित सामग्री प्राप्त नहीं होती है, इसमें प्राप्त तो होती है लेकिन उसको पढ़ नहीं सकते, और इसमें पढ़ भी सकते हैं और वो जानकारी कैसी लिखित भी है, ठीक है। आगे साथियों, मैं आपको एक और बात बता दूं कि इस पीडीएफ में जो भी मैं पॉइंट बताऊंगा वो परीक्षा की दृष्टि से इम्पोर्टेंट ही रहने वाला है, इसलिए इसको हम स्किप नहीं कर सकते हैं और बहुत शॉर्ट एंड स्वीट है, इसलिए इसको आप ध्यान से देखें और हो सके तो आप इसको नोट भी करते चलें।
साथियों, मानव ने जब लिखना शुरू किया तब उसे कागज का ज्ञान नहीं था। मानव ने अपने लेखों को ताड़पत्रों, भोजपत्रों और ताम्रपत्रों पर लिखता था। प्रश्न यहाँ पे यह बनेगा कि जब कागज उपलब्ध नहीं होता था तब मानव किस पर लिखता था? तो आपको बताना पड़ेगा ताड़पत्रों पर, भोजपत्रों पर और ताम्रपत्रों पर लिखता था। कभी-कभी लेख बड़ी शिलाओं, स्तंभों, पत्थरों की दीवारों, मिट्टी या पत्थर के छोटे-छोटे टुकड़ों जिनको फलक कहते हैं पर भी लिखे जाते थे, है ना। तो व्यक्ति क्या करता था कि ताड़पत्रों, भोजपत्रों, ताम्रपत्र के अलावा जो शिला होती है पत्थर की, स्तंभ होते हैं, पत्थर की दीवारें होती हैं, है ना, इस पर क्या करता था वह लिखने का कार्य करता था। अब ताड़पत्र किसे कहते हैं साथियों? तो जो ताड़ के पेड़ के चौड़े पत्ते होते हैं, है ना, किसके पेड़ के? ताड़ के पेड़ के जो चौड़े पत्ते होते हैं उसे कहते हैं ताड़पत्र। और जो भूर्ज नामक पेड़ की छाल होती है जिससे जो पत्र बनते हैं उसे कहते हैं भोजपत्र, है ना। और तांबे के पतले एवं चपड़े चपटे टुकड़े, तांबे के पतले एवं चपड़े टुकड़े से जो पत्र बनते थे उन्हें कहते हैं ताम्रपत्र। और पत्थर के खम्भों पर लिखे जो पत्र हैं उसको कहते हैं स्तंभ लेख। किसे? पत्थर के खम्भों पर लिखे लेख पत्र को कहते हैं स्तंभ लेख। पत्थर की चट्टानों पर जो लिखे लेख हैं उसको कहते हैं शिलालेख, है ना। तो आपको ताड़पत्र समझ में आ गया, भोजपत्र, ताम्रपत्र और स्तंभ लेख और शिलालेख। आगे हम बात करते हैं इतिहास को जानने के स्रोत यानी साधन कौन-कौन से हैं। तो साथियों पहला स्रोत है वो है पुरातात्विक स्रोत, जिसमें हम बात करेंगे अभिलेख की। साथियों यदि अभिलेख की बात की जाए तो यह अशोक के रुम्मिनदेई अभिलेख का अंश है। मैं मैं पहले ही बता चुका हूँ कि हम सिर्फ वो जो जो बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ हैं, जो फैक्ट हम सिर्फ उन्हीं की बात करेंगे, है ना। तो साथियों यह अशोक के रोमन देई अभिलेख का अंश है जो लुम्बिनी नेपाल से प्राप्त हुआ। कहाँ से? लुम्बिनी नेपाल से प्राप्त हुआ है। और इस अभिलेख में अशोक ने यह घोषणा की है कि लुम्बिनी में उपज का आठवां भाग, है ना, कौन सा भाग? आठवां भाग कर के रूप में लिया जाएगा। नेक्स्ट है गुप्त शासक कुमारगुप्त को प्रथम, गुप्त शासक कुमारगुप्त प्रथम को सिक्के पर घुड़सवारी करते हुए दिखाया गया है। प्रश्न आ जाए कि किस शासक को सिक्के पर घुड़सवारी करते हुए दिखाया गया है, तो वो है गुप्त शासक कुमारगुप्त प्रथम को, है ना। हड़प्पाकालीन मोहरें मेसोपोटामिया से मिलती हैं। प्रश्न अब यहाँ से यह आ जाए कि हड़प्पाकालीन यानी हड़प्पा के काल की जो मोहरें हैं वो कहाँ से प्राप्त हुई हैं, तो वो मूसा मोसो मेसोपोटामिया से भी मिलती है, है ना। नेक्स्ट है हड़प्पाकालीन धोलावीरा नगर गुजरात में स्थित है। कहाँ स्थित है? गुजरात में स्थित है। यहाँ से हड़प्पा कालीन नगर निर्माण योजना, जल निकास प्रबंध आदि के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, है ना। तो कहाँ से प्राप्त हुए साथियों ये? धोलावीरा से। नगर निर्माण योजना और जल निकास प्रबंध कहाँ से प्राप्त हुए? गुजरात के धोलावीरा शहर से। नेक्स्ट साथियों, प्रमुख पुस्तकें। तो आपको पता है कि जो रामायण है इसको लिखा महर्षि वाल्मीकि जी ने, और जो महाभारत है इसको लिखा किसने? वेद व्यास जी ने। और ये क्या है दोनों? महाकाव्य हैं, है ना। क्या साथियों ये दोनों महाकाव्य हैं। नेक्स्ट साथियों, जैन एवं बौद्ध साहित्य जातक कथा, जिसमें छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व की राजनीतिक, सामाजिक एवं धार्मिक स्थिति का पता चलता है। किससे? जो भी हमारे जैन साहित्य हैं, बौद्ध साहित्य हैं, जातक कथाएँ हैं ना, तो इसमें हमें क्या पता चलता है? छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व की राजनीतिक, सामाजिक एवं धार्मिक स्थिति। आगे आपको पता है अर्थशास्त्र, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण कृति है, किसकी? कौटिल्य की। किसकी है? कौटिल्य की, जिनको हम चाणक्य भी कहते हैं। इनका अन्य नाम एक और मिलता है साथियों, क्या मिलता है वो? विष्णुगुप्त, है ना। तो विष्णुगुप्त, चाणक्य और कौटिल्य एक ही व्यक्ति के नाम है, जिनकी प्रसिद्ध पुस्तक है अर्थशास्त्र। और आपको इसमें साथियों ध्यान देना है कि अर्थशास्त्र में आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन न होकर यह मौर्यकालीन समाज की राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक एवं धार्मिक स्थिति का ज्ञान है इसमें, है ना। तो कभी गलती यह मत कर देना कि यह आर्थिक क्रियाओं से संबंधित है। इसमें मुख्य रूप से प्रशासन की बात की गई है, है ना, कि राज्य कैसे चलाना चाहिए, राजा के कर्तव्य क्या है, किस प्रकार से संबंध रखना चाहिए, है ना। तो पुस्तक यहाँ से दो क्वेश्चन बनते हैं कि अर्थशास्त्र पुस्तक किसने लिखी, कौटिल्य ने लिखी, या कौटिल्य की पुस्तक प्रसिद्ध पुस्तक कौन सी है, तो अर्थशास्त्र है। और अर्थशास्त्र में किसकी बात की गई है, तो वो की गई है प्रशासन की, है ना। किसकी बात की गई है? मुख्य रूप से प्रशासन की, किसके? राज्य के प्रशासन की, ठीक है। आगे है राजतरंगिणी, जिसके लेखक कल्हण है, और राजतरंगिणी पुस्तक में साथियों कश्मीर के इतिहास के विषय में चर्चा की गई है। किसके? कश्मीर के इतिहास के विषय में चर्चा की गई है। और लगभग किस समय के, तो वो की गई ग्यारहवीं और बारहवीं शताब्दी के समय के बारे में, है ना। तो यहाँ भी दो प्रश्न बनते हैं आपके कि राजतरंगिणी के लेखक कौन है, कल्हण, और इसमें किस किस समय की बात की गई, तो वो ग्यारहवीं से बारहवीं शताब्दी के, और किस राज्य के, तो वो कश्मीर के इतिहास के विषय में, है ना। किसके विषय में? कश्मीर के इतिहास के विषय में। आगे हम बात करते हैं इंडिका, जिसको मेगस्थनीज ने लिखा था। और आपको पता है कि ये यूनानी राजदूत था। कौन? यूनानी राजदूत था, जो सेल्यूकस निकेटस ने भेजा था किसको? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में, है ना। तो यहाँ से प्रश्न यह बनते हैं कि इंडिका किसकी पुस्तक है? मेगस्थनीज की, और यह किसके दरबार में रहता था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। और इस पुस्तक में चंद्रगुप्त मौर्यकालीन समाज की झलक है। किसमें? इंडिका में, जिसके लेखक कौन है? मेगस्थनीज, जो कि एक यूनानी राजदूत थे, ठीक है।
आगे साथियों जो रचना है वो है किसकी? फो क्यू की। फो क्यू की। यह एक चीनी यात्री है फाह्यान, जो कि विक्रमादित्य है ना, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के समय आए थे, समझ गए? जिसके जिसके समय में साथ में कौन थे? कालिदास, है ना। कालिदास किसके दरबार में थे? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, जिसको चंद्रगुप्त द्वितीय भी कहते हैं, है ना, जो कि गुप्त वंश से संबंधित थे। और इन्हीं के समय पे क्या, कौन आए थे? फाह्यान आए थे, चीनी यात्री, जो करीब आए थे चार सौ से चार सौ चौदह, चार सौ चौदह तक रहे। कहीं कहीं लिखा रहता है तीन सौ अंठानवे से चार सौ बारह, है ना। तो करीब इस समय पे कहाँ रहे? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबार में। और यहाँ यहीं पर रहकर इन्होंने किसकी रचना की? फोक्यू की की, है ना, जो कि गुप्त काल से संबंधित है, ठीक है। तो यहाँ भी दो प्रश्न बनते हैं कि फोक्यू की किसकी रचना है, तो फाह्यान की। और फाह्यान किसके समय भारत आया था? तो वो आया था चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त विक्रमादित्य द्वितीय, चंद्रगुप्त नहीं सॉरी चंद्रगुप्त द्वितीय और विक्रमादित्य इसकी क्या उपाधि है, तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य कह सकते हैं या चंद्रगुप्त द्वितीय, जो कि गुप्त वंश का एक शासक था, है ना। दूसरा चयन चीनी यात्री साथियों है ह्वेनसांग, जो कि हर्षवर्धन के काल में आया था और यह करीब आया था साथियों 630 में और गया था कब? 645 ईस्वी में। कब? 645 ईस्वी ईस्वी में। इसको साथियों यात्रियों का राजकुमार कहते हैं। किसको? ह्वेनसांग को। ह्वेनसांग को क्या कहते हैं? यात्रियों का राजकुमार कहते हैं। यह भी एक चीनी यात्री था और इसकी जो प्रसिद्ध पुस्तक है साथियों वो है सी यू की। क्या है? सी यू की। फाह्यान की क्या थी? फोक्यू की। और ह्वेनसांग की है सी यू की, ठीक है। और इस पुस्तक में हर्षवर्धन के शासनकाल का विवरण मिलता है। किसमें? सी यू की में। यहाँ भी दो प्रश्न तैयार होते हैं कि सी यू की किसकी पुस्तक है? ह्वेनसांग की। और एक किस समय आया था? हर्षवर्धन के काल में। और कब तक रहा भारत में? 630 से 645 ईस्वी। तो फाह्यान और ह्वेनसांग कौन है साथियों? ये दोनों चीनी यात्री, आपको इस बात को ध्यान रखना है। नेक्स्ट साथियों इतिहास में तिथियां, यदि हम इसकी बात करें तो इतिहास में तिथियां साथियों प्रमुख रूप से दो प्रकार से प्रचलित हैं, आपको पता है। ईसा पूर्व होता है, एक होता है ईसवी। ईसा पूर्व की बात करें तो अंग्रेजी में इसे बीसी कहते हैं, अर्थात बिफोर क्राइस्ट, है ना। यानी इसका अर्थ ये है कि जो ईसा मसीह है इसके, इनके जन्म से पहले का समय। ईसा पूर्व का अर्थ क्या है? ईसा मसीह के जन्म से पहले का समय, यानी ईसा मसीह का जन्म यहाँ हुआ तो इसका जो पहले का समय है साथियों वो क्या है? ईसा पूर्व। और जिसके बाद का समय है वो क्या है? ईसवी, ठीक है। तो आपको यह ध्यान रखना है। तो, तो जो ईसा पूर्व है साथियों वो क्या होता है हमेशा?
बढ़ते से घटते क्रम में चलता है, यानी ऐसा लिखा मिलेगा आपको चार सौ तिरासी से चार सौ बीस ईसा पूर्व, ठीक है। तो ईसा पूर्व हमेशा घटते क्रम में होता है, जो ईस्वी होता है वो बढ़ते क्रम में होता है। ईस्वी किस प्रकार से लिखा रहेगा? 630 से 645 ईस्वी, ठीक है। इंग्लिश में क्या लिखे लिखा रहेगा? चार सौ तिरासी से चार सौ बीस बीसी, और ईस्वी को लिखेंगे छः सौ तीस से छः सौ पैंतालीस एडी, ठीक है। तो हमेशा याद रखना है जो ईसा पूर्व होता है वो होता है घटते क्रम में और ईस्वी होता है बढ़ते क्रम में। बढ़ते क्रम में क्यों? क्योंकि यह ईसा मसीह के जन्म के बाद का समय है। कौन? ईस्वी। तो अंग्रेजी में इसको कहते हैं साथियों एडी, और यह लैटिन भाषा के दो शब्द एनो डोमिनी से बना है। किससे बना? एनो डोमिनी से बना है। और ईसा मसीह के जन्म का वर्ष यानी अर्थात ईसा मसीह के जन्म के बाद की तिथियों में ईस्वी का प्रयोग होता है। किसमें? ईस्वी का प्रयोग होता है। जन्म के पहले ईसा पूर्व और जन्म के बाद को ईस्वी, ठीक है। यदि हम अन्य जानकारियों की बात करें तो जो अभिलेख हैं साथियों वह धातु अथवा पत्थर जैसी कठोर सतह पर उत्कीर्ण किए जाते थे, है ना। यह धातु एवं पत्थर जैसी कठोर सतह पर उत्कीर्ण किए गए लेख को क्या कहते हैं? अभिलेख। और स्तूप का अर्थ है साथियों क्या? टीला। क्या अर्थ है साथियों? स्तूप का अर्थ है टीला। महाभारत विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य है। प्रश्न आपके सामने यह आ जाए कि सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है, ऑप्शन में आ जाए महाभारत, रामायण, गीता या अन्य कोई नाम, तो आपको क्या लगाना है? महाभारत। और आपको पता है कि महाभारत का अन्य नाम क्या है? जय संहिता। क्या नाम है? जय संहिता। कई जय संहिता का पुराना नाम है और इसका अन्य नाम एक और है सत्य साहित्री संहिता। क्या है? महाभारत का नाम है एक अन्य नाम सत्य साहित्री संहिता, ठीक है। तो इसके महाभारत के अन्य नाम है, ठीक है। आगे हम बात करेंगे लंदन स्थित लंदन स्थित ब्रिटिश म्यूजियम विश्व का सबसे बड़ा संग्रहालय है। प्रश्न आपसे पूछा जाए कि विश्व का सबसे बड़ा संग्रहालय कौन सा है, तो वो है लंदन स्थित ब्रिटिश म्यूजियम, है ना। और इम्पोर्टेंट फैक्ट क्या है? अलेक्जेंडर कनिंघम, अलेक्जेंडर कनिंघम को भारतीय पुरातत्व विभाग का जन्मदाता माना जाता है। तो जन्मदाता किसको माना जाता है भारतीय पुरातत्व विभाग का? अलेक्जेंडर कनिंघम को, ठीक है। तो साथियों पहला वीडियो था हमारा इतिहास में। आगे देखो और बात करेंगे हम किसकी, पाषाण काल के बारे में। तो बने रहिए, काफ़ी शानदार अनुभव मिलने वाला है आपको। तो इस प्रकार से आपका ये बेसिक हिस्ट्री है वो आपका कवर हो जाएगा। आप देख रहे हैं ना कि निन्यानवे पेज है और अभी हमने बात की सिर्फ तीन चार पेज की है ना। तो क्रम से पढ़ते रहेंगे, आप बने रहिए। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। और जो ये मैं ये हिस्ट्री पढ़ाऊँगा ये सुपर टेट के लिए परफेक्ट है, यूपी सुपर टेट के लिए। साथ ही जो जहाँ भी हिस्ट्री पूछी जाती है वहाँ तो आपका ये हेल्प ये करने ही वाला है, है ना। तो जय हिंद, जय भारत। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।